हलो दोस्तों गूड़ बॉड़निंग स्वागति वार फिर से आप सभी काया MZT एजूकेशन में दोस्तों आज है 30 सितंबर आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 30 सितंबर 2021 के करेंट अफेर के सभी important questions के बार में पूरी वीडियो ध्यांस देगेगा पूरी वीडियो डेटेल में आपको समझाए गई है अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और सेयर जरू कर देना इस वीडियो की पीडियो फाइल और डेटेल के साथ क्विज दोस्व आपको मिलेगी हमारे अप्लिकेशन MZTF पर तो Google Play Store से आप MZTF भी डाउनलोड कर लीजिए इसकी पीडियो फाइल के साथ साथ आपको ये जो डेटेल वाली पीडियो दी जा रही है ये तो दी ही जाएगी साथी साथ वन लाइनर भी दी जाती है वन लाइनर आपको मिलेगी हमाई टेलीग्राम गुरूप पर तो आप टेलीग्राम गुरूप पर जॉइन कर लीजिए वहाँ से आप वन लाइनर सिर्फ एक मिनेट में पढ़ करके रिविजन अपना कर सकते हैं चलिए बात करते हैं लास्ट डिके कुशन की लास्ट डिका हमारा पहला कुशन था हारमुज जल संधी किस किस देश के बीच में है तो ये है ओमान और इरान के बीच में उन्चासमा दादा सहाफ फाल के पुरुसकार विनोत खन्ना जी को मिला था 2017 में मिला था राश्ट्रपती किस अनुक्षेत से अध्यदेश जारी करता है तो आर्टिकल 123 से ये जारी करता है सिवल जेवा परतियोकता सुरू करने वाला पहला देश चाइना था चलिए बात करते हैं आज की दिन के पहले कुशन की आज का हमारा पहला कुशन है हाले में विस्तो हिर्दे दिवस कब मनाया गया वर्ड हर्ट डे कब मनाया गया तो इस तो ये अभी हाली में 29 सितंबर को मनाया गया और प्रतेक वर्स ये 29 सितंबर को ही मनाया जाता है वर्ड हर्ट डे हर्ट के बारे में यानि दिल के बारे में जागुपता फैलाने के लिए ये उसको स्वस्त कैसे रखा जाए, हिर्दे को कैसे स्वस्त रखा जाए या फिर हिर्दे से related क्या-क्या बिमारिया हो सकती है इसके बारे में awareness हैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है इस बार के theme रखी गई है Use Heart to Connect 1999 से ये मनाया जाना शुरू हुआ है WHF के द्वारा यानि World Heart Federation के द्वारा जिसके अस्थापना सन 2000 में हुई थी मुख्याले है जिनेवा में और रध्यक्ष है राजी गुपता जी अच्छा जब ये मनाया जाना शुरू हुआ था दोस्तो तब ये last Sunday को मनाया जाता था सितंबर महीने के लेकिन फिर उसके बाद से एक date fix कर दिया गया 29 सितंबर clear चलिए तो ये था विश्वहिर्दे दिवस बाके सितंबर महीने में कौन-कौन से day आये हैं देख लीजिए फटा-फट से revise कर लीजिए गा इसको वीडियो को pause करके इसे पढ़ लीजिए या फिर ले लीजिए screenshot चलिए देखते हैं अगला कुशन जापान के नए प्रधान मंतरी कौन बने तो जापान के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं दोस्तो फूमियो किसिदा कौन-फूमियो किसिदा आपको मैंने रताया था कि जापान के जो वर्तवान में प्राइम मिनिस्टर है योसी हीदे सुगा इन्होंने इस्तीफे की घोशना कर दी थी इन्होंने सितंबर महीने के सुरुवात में ही बोल दिया था कि इसी महीने ये इस्तीफा दे देंगे इन पर प्रेसर आ रहा था पबलिक का और ये इस्तीफे की घुशना कर चुके थे तो फिलहाल नए प्राइम मिनिस्टर बन गए है फुमियो कुसिदा जो आपको ये इमेज में दिख रहे हैं यही है तो ये योसी हीदे सुगा की जगा पर आएंगे ये दोस्तो पूर्व विदेश मंतरी थे जापान के अभी इनोंने चुनाव जीत लिया है तो अभी जो योसी हीदे सुगा है इनकी जगा पर ये आ जाएंगे इन से पहले कौन थे सिंजो अभे थे सिंजो अभे ने जब इस्तीफा दिया पिछली साल तो उसके बाद योसी हीदे सुगा आए अच्छा सिंजो अभे को दोस्तो पद्म विभूशन से सम्मानित किया गया है भारत के याद रखना आपको भारत में इस बार साथ पद्म विभूशन सम्मानित किया गया है क्रस करेंगे तो है जापान जापान की राजधानी होती है टोक्यो और यहीं पर हुआ टोक्यो ओलंपिक और टोक्यो पैरलंपिक टोक्यो ओलंपिक में भारत रहा 48 अस्थान पर 7 मिडल के साथ इस 7 मिडल में दोस्तो एक गोल्ड था दो सिल्वर था और 4 था ब्रॉंज मिडल इसके अलावा दोस्तो पैरलंपिक में भारत की बात किया जाए तो 24 अस्थान पर था देखी 48 का जस्थ हाफ कर दीजिए 24 अस्थान पर था भारत भारत ने टोटल जीते 19 मिडल इस 19 मिडल में दोस्तो 5 था गोल्ड 8 था सिल्वर और 6 था ब्रॉंज मेडल किलर बिल्कुल जापान की करेंसी की बात करें तो होता है येन यहां की संसत कनाम होता है डाइट और उगते हुए सूरिका देश कहते हैं जापान को एक ये एसेन कंटरी है बात करते हैं अगले कुशन की अभी हाली में सोजत महदी को किस राजी का जियाई टैग मिला तो अभी हाली में सोजत महदी को दोस्तो राजस्थान के सोजत महदी को जियाई टैग मिला है जियाई टैग बोले तो जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग भोगोलिक उतपाद टैग तो ये राजस्थान का है product सोजत महदी राजस्थान में सोजत नाम की एक तहसील है तो वहाँ पर दिया जाता है अच्छा साथी साथ में दोस्तों असम के एक सराब को भी दिया गया है GI Tech असम की जो सराब है उसका नाम है जूडिमा तो असम की जूडिमा सराब को और राजस् सिग्मा ने आपको बताया राजस्थान में एक तहसील है पाली जिले में तो वहाँ पर ये उगाई जाती है प्राकृतिक रूप से महदी की पतियों से निगलने वाले जो सोजत महदी होती है इसकी खेती जो होती है प्राकृतिक रूप से वर्सा जलका उपयोग करके होती है काफी famous होती है इस वैसे इसको दिया गया GI tag ठीक है इसके अलावक जुडिमा सराब की अगर बात करें तो यह वहां पर जुडिमा चावल से बना असम का एक अस्थान ये दोस्तों एक किडवित पे है जिसे दिमासा समुदाय द्वारा बना दे आता है अब देखें दिमासा समुदाय जौरा बनाये जाता है इसलिए इसका नाम भी जुडिमा है जुडिमा ठीक है जुडिमा बोलो चाहे जुडिमा बोलो इसमें जु का मतलब होता है सराब और दीमा का मतलब होता है दिमासा यानि ये दिमासा जो समुदाय है community है इसके द्वारा बनाये जाता है ठी मने आपको बताया था जैसे नागलेंड के खीरे को या कहें नागा कुगुम्बर को मिला जियाई टेक, मड़िपूर के सिराराखोंग मिर्च और तामेलाउंग संत्रा को मिला जियाई टेक, महराष्ट में पालगर के चीकु को दिया गया था जियाई टेक, गोवा की कोला मेर्च को दिया गया था GI Tech यह GI Tech अभी हाल फिलाल में दिये गए हैं सबसे पहली भार GI Tech किसे मिला था दारजलिंग की चाय को मिला था इसके लिए Act का पारित हुआ था 1999 Act आया था 2003 में यह लागू हुआ था दिया जाना और 2004 में सबसे पहले दारजलिंग की चाय को मिला था किलिर अच्छा एक और important point यह GI Tag होता क्या है और इसको देने से फायदा क्या होता है तो GI Tag यानि geographical indication tag दोस्तों जब कोई product जब कोई उत्पाद एक ऐसा हो जिसकी वज़े से उस product की वज़े से वो पूरा का पूरा area पहचाना जाने लगता है वो area famous हो जाता है तो उस product को सरकार कहती है कि आप अपने इस product को थोड़ा सा और globalize करो थोड़ा सा और branding करो इसकी तो उसकी और ज़दा branding करने के लिए साथ जाद उसकी black marketing को रोकने के लिए क्योंकि black marketing भी होने लगती है नाम वहाँ का है उसके बाद फिर उसके के नाम से fake में गलत दामों पर भी बेचा जाएगा ठीक है तो black marketing को रोकने के लिए एक प्रकार से standardization के लिए और उसको branding करने के लिए इन सब कामों के लिए उसको GI tag दे दिया जाता है ठीक है जिसको उसकी पहचान बढ़ जाती है ठीक है चलिए तो यह सब कारण होते हैं जिनकी वज़से GI tag मिलता है किसी भी उत्पाद को अगला question देखते हैं हाली में स्वक्ष सर्वेच्छण का सात्वा संसकर्ण किस ने जारी किया तो अभी हाली में केंद्रिय मंत्री हरदीब सिंग पूरी जी ने स्वक्षिता सर्वेच्छण का सात्वा संसकर्ण अपना जारी किया है हरदीब सिंग पूरी ये जो आपको दिख रहे हैं ये केंद्रिये आवास और सहरी मामलों के मंत्री हैं तो इन्हों ने अभी हाली में स्वक्षि सर्वेचर का अपना सातवा संस्क्राइब जारी किया है इसमें इस बार पहली बार जीला रैंकिंग पेज की गई है जीलों की रैंकिंग इसमें जारी की गई है ठीक है इसमें दोस्तों इस ranking में बिसिकली ये बताया गया है कि सामुदाइक अस्तर पर या सारजनिक सवचालेों में quality कैसे रहेगी ठीक है वहाँ पर स्वक्षिता कैसे रहेगी इन सब पर एक report जारी की गई है प्रकार की ranking जारी की गई है तो एक केंदरी आवास और सहरी माम लोग के मंदराले के द्वारा जारी की गई है clear अच्छा इसके लिए एक और एक प्रकार से कहें कि उत्सो टाइप का सुरू करने की गोशना की गई है सारजनिक सोचाले सफाई जन भागीदारी उत्सो ओके चलिए अगला कुशन किस देश ने rider cup golf tournament जीता तो अभी हाली में अमेरिका ने जीत लिया है rider cup golf tournament इसने दोस्तो यूरोप को हरा करके जीत लिया rider cup tournament ये गोल्फ से संबंदर tournament होता है गोल्फ आप जानते ही हो गोल्फ के जो महानतम खिलारी है वो कौन है वो है tiger woods तो इनका भी नाम आपको याद रखना है tiger woods ठीक है तो अमेरिका ने जारी cup cup जीता था तो इससे पहले 1989 में 1983 में और 2016 में जीत चुका है लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ है जब 1999 के अंतर से जीता है ये बहुत बड़ा अंतर है बहुत बड़ा डिफरेंस है जिसकी डिफरेंस से जीता हुआ है जब से 28 point format शुरू हुआ है तब से rider cup के इतिहास में इतने बड़े अंतर से कोई जीता नहीं था राइडर कप ध्यान रखिएगा ये गोल्प से संबंदिर टूर्णामेंट है अब आया है अमेरिका तो अमेरिका के बारे में देखते हैं अमेरिका देखिए वर्ड मैप में यहां पर रहा ये नौर्थ अमेरिकन कॉंटिने एमेफ का हेड़कॉर्टर है माइक्रोसॉफ्ट का हेड़कॉर्टर है और किसका नासा का भी हेड़कॉर्टर यहीं पर है यूएस डॉलर यहां की करेंसी होती है कांग्रेस होती है यहां की संसत का नाम दुनिया की सबसे बड़ी एकोनॉमी है अमेरिका जो बाइडन 46 अभी हाली में दिनेश साहरा को दोस्तो Global Lifetime Achievement Award से सम्मानित किया गया है यह जो आपको इमे में दिख रहे हैं यह में है दिनेश साहरा इनको दोस्तो खादे तेल उद्योग में जो Food Oil होता है उसकी Industry के लिए इनका जो भी योगदान रहा इनका जो भी Contribution रहा जीवन भर का ल जोगदान के लिए दिया गया है अच्छा मध्य प्रदेश को भारत का सोया कटोरा के रूप में बदलने का सरे इन ही को जाता है मध्य प्रदेश में आप जानते हो सोयवीन की का उत्पादन बहुत बड़ी मात्रा में होता है तो मध्य प्रदेश को इस कंडिशन में लाने मे कम्प्लीट कर चुके हैं T20 में और ये पहले भारतिये बन गए हैं और ओवराल पाच में खिलाड़ी बन गए हैं दुनिया भर के अब देखिए दुनिया भर में पहले पाच खिलाड़ी को ने ये भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर विडार कोले के बारे में जानिए ये इनसे अभी एक खवर आये थी कि T20 वर्ड कप के बाद ये सन्यास ले लेंगे T20 वर्ड कप जब अभी होने वाला है ना UAE और ओमान में होगा अक्टूबर मन्त में ही तो उसके बाद ये सन्यास ले लेंगे इसके बाद नए कैप्टन कौन बनेंगे रोहित सर्मा बनेंगे T20 से लेंगे लेकिन अभी वंडे और टेस्ट के अभी भी ये कैप्टन है वंडे और टेस्ट मैच में टीम इंडिया के कैप्टन है आरसी भी यानि रैल चलेंजर बैंगलोरू के ये कैप्टन है और इससे भी ये सन्यास ले लेंगे ये जब से आरसी भी हुई है शुरू तब से यही थे captain, तो ऐसे में जब captain कपत छोड़ेंगे तो बड़ी news होगी, ओके, तो यह दो point आपको याद रखना है, अभी इसकी बात करें 10,000 run मनाने की, तो यह Mumbai Indians के खिलाब IPL में अभी यह run complete किये हैं, 10,000 T20 format में, इन से पहले total अगर बात किया जाए, तो अभी 5 पुलाइट, सुयब मलिक, डेविड वार्नर और विराट कोहली, run की मामले में बात करें, तो विराट कोहली जो है, डेविड वार्नर को पीछे कर दिये हैं, और आगे हैं, चौथे अस्थान पर, अगला खुशन देखते हैं, SND समूह ने कितने अफगान महिलाओं को माना प्रोषकार के लिए नामित किया, तो अभी हाली में SND ग्रुप ने 11 ऐसी महिलाओं को नॉमिनेट किया है, सखा रोव प्रोषकार के लिए, याद रखेगा, सखा रोव प्रोषकार के लिए, सखा रोव प्रोषकार जो होता है, सखा रोव प्रोषकार जो होता है, ये अभी अवार्ड दिया जाना बार की है, जैसे मैंने आभी आपको उस दिर मताया था, नॉमिनेशन अलग होता है, अवार्ड विनर अलग होता है, तो अभी ये नॉमिनेशन गया है 11 महिलाओं का, ठीक है, इनको दिया जा रहा है, अफगानिस्तान में ये सभी देखिए, इसमें कोई लेखक है, कोई राइटर है, कोई एक्टिविस्ट है, सोसल एक्टिविस्ट है, जब मिलता है तब मैं आपको बताऊंगा question लेकर की ठीक है तो फिलहाल विचार की सुतंतरता के लिए सखारो पुरुषकार दिया जाता है यूरोपीय संग की द्वारा ठीक है ये आपको याद रखना है चलिए अच्छा S&D का पूरा नाम क्या होता है Socialist and Democrats Group एक बहुत अच् बच्चों ने इसे लिया हुआ है और जब आप लोग के अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं कि किताब में अच्छा detail content है काफी अच्छे से लिखा गया है तो थोड़ा सा motivation मिलता है बगार से और अगली बार और अच्छा से अच्छा बनाने का प्रयास में करूंगा जरू लेकिन अगली जो पुस्तक आएगी वो November या December में आएगी तो जिन्होंने अभी तक नहीं लिया है इस पुस्तक को वो ले सकते है hard copy में ठीक है इसके बाद फिर soft copy आएगी limited copy ही अब बची हुई है ज्यादा copy बची नहीं हुई है दो बार already printing करवाई जा चुकी है तो तीसर जीते इंद्र सिंग जो की केंद्रिय राज्य मंत्री है इन्होंने जन केर नाम से एक Amrit Grand Challenge प्रोग्राम लांच किया है यहाँ पर image में आपको दिख रहे है जीते इंद्र सिंग जी यह दोस्तों केंद्रिय राज्य मंत्री है विर्ग्यान और प्रदोग की विभाग का ठीक इन्होंने यह लांच किया है जन केर नाम का Amrit Grand Challenge प्रोग्राम इससे क्या होगा इससे दोस्तों टेली मेडिसिन हुआ डिजिटल मेडिकल जो मेडिकल हुआ या फिर या फिर AI ब्लॉक्चेन या आर्टिफिसल इंटेलिजन्स ब्लॉक्चेन या जो भी टेक्नलोजी सेक्टर में जो भी start-ups होंगे या innovations होंगे ऐसे इसमें 75 select की जाएंगे ऐसे 75 startups और innovations चुने जाएंगे और उनको promote किया जाएगा उनको अगर कोई help चाहिए होगी सरकार कितरप से तो help किया जाएगा यानि कि एक line में कहें तो ऐसे innovations और startups को बढ़ावा दिया जाएगा क्लियर है चलिए अगला कुशन देखते हैं हाली में किसने Axis Bank के कारे कारी निदेशक पत से इस्तीफा देने की घुशना की तो अभी हाली में राजेज दहिया ने दोस्तों घुशना की है कि वो Axis Bank के Executive Director के पत से इस्तीफा दे देंगे राजेज दहिया है कौन? यहाँ पर देखिए यह है इमेज में राजेज दहिया यह Axis Bank के अभी तक यह Executive Director थे लेकिन यह स्तीफा दे देंगे कब देंगे एक जनवरी से देंगे एक जनवरी 2022 से यह अपना पद छोड़ देंगे अभी फिलाल नहीं छोड़ने वाले हैं कुछ महीनों तक यह जून 2010 में Axis Bank में सामिल हुए थे और 2016 में यह Executive Director बनाए गए थे Axis Bank के एक्सिस बैंक की बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 1993 को हुई थी मुंबई में Headquartered है एक Private Sector की Bank है और MD और CEO है अमिताव चाओधरी क्लियर बिल्कुल तो बस दोस्तों यह तो थे हमारे आज के दिन के Top 10 Current Affair के Questions I hope आपको वीडियो आई होगी पसंद और आपने कर दिया होगा Like अगर आपने अभी तक by mistake लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को Like कीजिए Share कीजिए अपने दोस्तों के पास और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए जिससे आने वाली वीडियो इसका notification आप तक पहुंसता रहे इस वीडियो की PDF फाइल आपको मिलेगी हमारे application MZT app पर तो Google Play Store पर जाएए MZT app डाउनलोड कीजिए और बिल्कुल फिरी में आप लोग इसकी PDF डाउनलोड कीजिए ठीक है इसकी अलामा इसकी quiz भी आपको वही पर मिलेगी आप solve कर सकते हैं टेलिग्राम पर वन लाइनर भेज़ जाता है तो आप टेलिग्राम से वन लाइनर भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम जा करके MZT एजूकेशन सर्च करके बात करते हैं कुश्चन सब्दर डेकी आज का पहला कुश्चन आपके लिए पुलिजर पुरुसकार से जो होता है डेटेल में जारस ज़दा पॉइंट्स लिखने का प्रयास करना कमेंट करके हमें बताना वीडियो कैसी लगी है अगर आपका कोई सुझा होए तो आप वो भी बता सकते हो वीडियो को इंटर देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद मिलेंगे अगले दिन की वीडियो में और भी अच्छे-च्छे कुशन्स के साथ तब तक के लिए नमस्कार जाहिंद वंदे मात्रम